नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने YouTube चैनल किसानों की पाठशाला में। किसान भाइयों, अगर आपकी धान की फसल में तना छेदक कीट या पत्ता लपेटक कीट का अटैक हो चुका है, यानी कि आपको आपकी धान की फसल में इन कीटों का प्रकोप देखने को मिल रहा है और आपकी धान की फसल में इन कीटों के द्वारा बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो रहा है, तो आप इन कीटों से कैसे बच सकते हैं, इनका बचाव आप कैसे कर सकते हैं, किन दवाओं का आप इस्तेमाल करें जिससे कि आपको इन कीटों का बहुत ही आसानी से कंट्रोल हो जाए और आपकी धान की फसल में होने वाले नुकसान से आप बच सकें, जिससे कि आपकी जो धान की फसल है वो बहुत ही अच्छा उत्पादन निकाल कर आपको दे। किसान भाइयों, तो आज की इस वीडियो में मैं पूरी जानकारी देने वाला हूं आप कौन से कीटनाशक का इस्तेमाल करें जो कि आपकी धान की फसल में एक बेहतर काम करके दे, यानी कि आपकी धान की फसल में जो भी तना छेदक या पत्ती लपेटक कीट लगे हुए हैं उनको पूरी तरह से कंट्रोल कर सके। और आपको जो दवाएं मैं बताने वाला हूं उनका आपको कैसे इस्तेमाल करना है, कितने दिनों की फसल की अवस्था पर इस्तेमाल करना है, यह पूरी जानकारी मैं आज आपको देने वाला हूं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए जिससे कि आपको भी एक सही और सटीक जानकारी मिल सके और आपकी फसल में होने वाले नुकसान से आप बच सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। किसान भाइयों, बात करते हैं तना छेदक या पत्ता लपेटक कीट के बारे में। तो किसान भाइयों, जब हमारी जो धान की फसल है लगभग 15 से 20 दिन की होती है तो उसमें हमें सफ़ेद तितली दिखाई देने लगती है और यही सफ़ेद तितली किसान भाइयों जो हमारी धान की फसल है उसमें एक जाले टाइप का बना देती है और इसके लगभग 2 से 3 दिन बाद ये तितली प्यूपा का रूप ले लेती है और जो धान की फसल है, जो पत्तियां हैं, उनको लपेटना शुरू कर देती है। किसान भाइयों, यही पत्ती लपेटक कीट जब हवा के द्वारा जमीन पर नीचे गिर जाती है तो वहीं से पौधे में छेद करके अंदर प्रवेश कर जाती है और जो पौधे की मेन गोब होती है उसको काटना शुरू कर देती है, जिससे कि जो हमारी पौधे की मेन गोब है वो सूख जाती है और हमारी फसल में हमें बहुत नुकसान देखने को मिलता है। तो किसान भाइयों, इसको कंट्रोल करने के लिए आपको जिस दवा का इस्तेमाल करना है वो है किसान भाइयों ठाकर केमिकल का बर्बरीक। किसान भाइयों, बर्बरीक के अंदर टेक्निकल की बात करें तो क्लोरेंटा नीलीप्रोल अवेलेबल है, यानी कि बर्बरीक के अंदर क्लोरेंटा नीलीप्रोल टेक्निकल है। किसान भाइयों, बर्बरीक एक आइसोमर टेक्नोलॉजी से तैयार किया हुआ एक बेहतर कीटनाशक है जो कि हमारी धान की फसल में लगने वाली तना छेदक या पत्ता लपेटक कीट को बहुत ही अच्छी तरह से कंट्रोल करता है और आगे आने वाले समय में भी हमारे जो धान की फसल है उसमें किसी भी तरह के कीट को नहीं आने देता है। किसान भाइयों, बात करें कि बर्बरीक की आपको कितनी मात्रा का इस्तेमाल करना है तो इसकी 4 किलोग्राम मात्रा प्रति एकड़ के हिसाब से आपको लेनी है।
बात की जाए इसको लगाने के समय की तो लगभग जब हमारी फसल 15 से 20 दिन के आसपास की हो जाती है, तब हमें इसको लगभग 40 से 45 किलोग्राम यूरिया प्रति एकड़ के हिसाब से लेकर उसमें अच्छी तरह से मिलाकर हमें अपनी धान की फसल में बिखेरना है। किसान भाइयों, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है कि जब भी आप बर्बरीक का इस्तेमाल करें तो आपकी धान की फसल में या तो पानी अवेलेबल हो, और यदि आपकी धान की फसल में पानी उपलब्ध नहीं है तो इसको लगाने के तुरंत बाद आपको पानी का इस्तेमाल करना है। क्योंकि किसान भाइयों, इसके अंदर जो टेक्निकल है उसका बहुत ही आधुनिक तरीके से तैयार किया गया है, जो कि हमारी धान की फसल में बहुत ही अच्छे से काम कर सके। तो किसान भाइयों, जब हमारी जो धान की फसल होती है उसमें जब पानी भरा होता है तब हम यदि इसका इस्तेमाल करते हैं तो यह अच्छी तरह से पानी में घुलकर पौधे के अंदर प्रवेश कर जाता है। यदि पौधे के अंदर किसी भी प्रकार की सूंडी है तो उसको भी यह कंट्रोल करता है। उसके साथ साथ आगे आने वाले समय में भी अगर आपके खेत में, अगर आपके धान में किसी भी तरह की, चाहे पत्ता लपेटक हो या तना छेदक कीट हो, इन दोनों को पूरी तरह से कंट्रोल करता है। वहीं बात की जाए किसान भाइयों कि आपकी धान की फसल में बहुत ही ज़्यादा संख्या में, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में इन कीटों का अटैक हो चुका है, तो आपको किन दवाओं का इस्तेमाल करना है। तो किसान भाइयों, इनको कंट्रोल करने के लिए आप ठाकर केमिकल्स की एक्सीलेंट नामक दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। बात की जाए इसके अंदर टेक्निकल की, तो इसके अंदर किसान भाइयों कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड 50 एसपी में होता है। इसकी मात्रा की बात करें किसान भाइयों तो इसकी आपको लगभग 300 से 350 ग्राम मात्रा प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी है। और दूसरा इसके साथ जो आपको ऐड करना है वो है हेलोसिन। हेलोसिन की 100 ग्राम मात्रा प्रति एकड़ के हिसाब से आपको इस्तेमाल करनी है। इन दोनों को आप मार्केट से लाकर अच्छी तरह से घोल बनाकर अपनी धान की फसल में अगर स्प्रे करते हैं, छिड़काव करते हैं, तो आपकी फसल में तना छेदक और पत्ता लपेटक कीट जो अवेलेबल हैं, जो उपलब्ध हैं, उनको यह पूरी तरह से कंट्रोल करता है, जिससे कि आपकी फसल में इन कीटों से होने वाले नुकसान से आप बच सकते हैं। किसान भाइयों, तो आप इन कीटनाशकों का उपयोग करके, इस्तेमाल करके अपनी धान की फसल में होने वाले नुकसान से बच सकते हैं, जिससे कि आपको आपकी धान की फसल से एक बेहतर उत्पादन निकल कर आएगा। किसान भाइयों, जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एवं शेयर जरूर करें।